हलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लेकर आई हूँ यह बेस पॉलिफिन से बना हुआ अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद नहीं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट करके मुझे बताइए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको म काटे जाएंगी घर में इतनी साग सब्जी भी आती है पनियां पड़ी रहती है इस तरह से हम पतली-पतलीन को काट लेते हैं देखिएगा इतना लंबा सा हो जाता है इसको मैं यहां से काट देती हूँ इस तरह से लंबी-लंबी हो जाएंगी इस तरह से काटी जाएंगी बीच से इस तरह से यह देखिए मैंने 24 फिंदे डाले हैं यह मैं बना चुकी हूँ एक कली आपको बताने जा रही हूँ जिस तरह से स्टार्ट करना है उसी तरह से एंड करना है यह मैं स्टार्ट कर रही हूँ किसी तरह से स्टाठ होने है हमें 24 फिंदे लेने इस तरह से और जिस तरह से उन से फिंदे बढ़ लेते हैं इसमें यह हमने इसमें असा लेती हूं इस तरह से यह देखिएगा मैं इस तरह से इसको इस तरह से मैं पूरी लाइन ले जाओंगी इसी तरह से क्योंकि अब हमें इसी से डिजाइन बनानी है यह हमारी उल्टी साइट थी अब मैं सीधी साइट आ गई हूँ इसको एक उतार लेती हूँ इस तरह से इसको भी इसी तरह से एंड तक बनाऊंगी इसे जोड़ना बहुत आसान होता है इसमें हम रख लेते हैं इसको पनी को यह हमारी जोटी हो गई है इसमें रखके इस तरह से इसको मैं बुल लेती हूँ इसमें मोटी सलाई लगाईएगा मैं छह नम्मर की सलाईयों से बुन रही हूँ जिस तरह हम उन का बनाते हैं उसी तरह से बनेगा यह हमारा एंडूरा है इसमें मुझे इसी तरह से छह फिंदे बढ़ाने हैं इस तरह से बुनना है अब हमें सिर्फ दोई फिंदे बुनने हैं इस तरह से फिर उल्टी साट जाएंगी इदर से फिर यह बिलने हैंगे दो दो करके हम ले जाएंगे यह बारा फिंदे बिलने हैंगे तो हमारे छह फिंदे बढ़ जाएंगे फिर बारा फिंदे हम यह गटाएंगे तो बारा फिंदे बो बिनेंगे इसी तरह से यह हम छह फिंदे बढ़ा लेते हैं कि यह अब हम फेर दो दो फिंदे बढ़ गए हैं फेर रिदस से हम दो ले लेंगे ये जो चौबिस फिंदे हैं उसमें से दो दो करके छे बढ़ा लेंगे इधर बारा बढ़ जाएंगे यह इसी तरह से बनेगी पूरी कली अब मैं छे फिंदे पूरे बढ़ा लूँगी तब मैं गटाना बताऊंगी यह देखिए मेरी छे फिंदे यह हमने बढ़ा लिए हैं और बारा फिंदे अभी हमने कुछ नहीं किया है उनको जैसे कि वैसे ही है अब देखिएगा अब एक का मैं दो करूंगी यहां पर इस तरह से इसको मैं बनाओंगी उदर से जो हमारे बारा फिंदे रह गए हैं उसमें से दो बिन लूँगी अब मैं गटाती जाओंगी जब छेव फिंदे गटा लूँगी तब यह कली अमारी बनके तयार हो जाएगी आप इसी तरह से पनेगा अब बस त्रिफ गटा नहीं गटाना है और कुछ नहीं इसमें करना है यह देखिएगा मैंने च्छे फिंदे इदर से बढ़ाएते च्छे इदर से अमने गटा दिये पूरे च्छे गटा दिये एं इदर देखिएगा यह हमारे लास्ट में दो बचए हैं तो जिये हम बिल लेते हैं इस तरह से एदर से मैं आप गटा दूंगी पूरे क्योंकि मेरी कलियां सारी बनके तयार हो गई है इसलिए मैं गटाओंगी इस तरह दोखा एक करके इसको मैं इस तरह से घटा दूंगी सारे फिंदे उतार दूँगी इसी तरह से एक कदो करके उतार देखिए मैं सिल लई हूँ यह पन्नी हमने डाल लग किये सुई में यह पन्नी से मैं सिल लई हूँ दीरे-दीरे से इसको इस तरह से इसको तेज मत खेंचिएगा निकल जाएगी पन्नी है इसको तेज मत खेंचिएगा निकल जाएगी पन्नी है